नमस्कार आपके साथ हूँ सेलेंड कुमार गोपाल गंज पुलीस अधिक्षक और देश दिछेते परवार सम्हानले के बाद सबसे पहले गोपाल गंज जीले के कुछाई को ठाना च्छत अंतरगत एनस सताइस बल्थरी चेपकोष्ट पर पहुंचे और जहाँ पे तैना आत चेपकोष्ट से लेके हर्थ चीज का उन्होंने निरक्षक किया आप देख सकते हैं तस्वीयों में जहाँ पर पुलीस अधिक्षक जो नय और धेश दिछित वो यहाँ पे अपना गोपाल गंज की जो पुलीस अधिक्षक का प्रवार समालने के बाद यहाँ पे पहुंच क्या गया कि उनके दड़ा यह कोष्ट है यह उतर प्रेस्ट बिहार का सीमावर्ती छेत है जहां पर लिकर की तसकरी सराव तो सही तमाम तरह की तसकरी की घटना है हमेशा सामने आते रहता है साथ ही साथ यहां अपराधी गतिव इधियों का आने जाने का यहां पर यह आम रास्ता है जिसको लेकर यहां पर मेरे दोरा हर चीज का जाज़ परताल किया गया और यहां पर तैनात हरेक पुलिस कर्मी को हरेक बेक्ति को यह निर्देश दिया गया कि किसी भी परजार की कोई गरबड़ी नही अधिकारी हो किसी को भी नहीं बखसा जाएगा उसके उपर करवाई सुलिशित किया जाएगा अगर एडोसी पाया जाएगा तो जरा आप भी सुनिए कि निरेच्छन के बाद यहाँ पे जाज परताल किये उसके बाद गोपालियंस के नए पुलिस अधिक चार्ट और दिशि कि दूपली सेंट सेंट रिकटे हैं और यह एक वोक्सपोट राहा है अभी है अभी है अभी हैएगा और देखाएगी किस सरे से काम सुण दाए है अगर शी इस तरह के वर कोई भी घटबर होता है और कोई भी अगर के आगर कंपलें आती है मिल नहीं अपने सुना कि गोपालगंज के नए पुलीस अधिक्षक और देश दिचित के द्वारा अनेच एनस 27 कोकचाई को ठाना चेतर के बल्थरी चेक पुस्ट पर पहुचने के बाद जब उनके द्वारा नियक्षर किया गया उन्हें अच्छर के बाद उनके द्वारा फूरा क्य पहले क्या होता था अब क्या आगे होगा उसका नेड़न हम करेंगे और किसी परगार की कोई गरवरी बरदास नहीं होगी अगर गरवरी करते हुए कोई भी दोसी पाय जाएगा तो उसमें कारभाई सुनिश्शित किया जाएगा दर्स न्यूज के लिए गोपाल गंसे मैं सैलन्द कुमार स्रवास्त हूँ